हेलो दोस्तों, ऑडियो स्टोरीज के मेरे चैनल audio book hindi में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। मैं हूं neelima और मैं लेकर आई हूं आपके लिए कुछ प्यार भरी खट्टी मीठी कहानियां। दोस्तों, आज आप सुनेंगे sherlock holmes सीरीज की कहानी the adventure of sharebroker's clerk hindi में। अपनी शादी के कुछ दिनों बाद मैंने पैडिंगटन जिले में एक क्लिनिक खरीदा। जिन वृद्ध डॉक्टर से मैंने उसे खरीदा था, किसी समय उनकी प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी थी, लेकिन अब आयु अधिक होने और मिर्गी रोग से पीड़ित होने के कारण वे बहुत कमज़ोर हो गए थे। अपनी प्रैक्टिस शुरू करने के बाद तीन महीने तक मैं काम में काफ़ी व्यस्त होने के कारण बेकर स्ट्रीट जाकर अपने दोस्त sherlock holmes से नहीं मिल सका। जून में एक दिन सुबह जब मैं नाश्ते के बाद बैठा अखबार पढ़ रहा था, तभी किसी ने दरवाजे की घंटी बजाई। घंटी के साथ ही अपने दोस्त की आवाज़ सुनकर मैं चकित रह गया। कमरे में प्रवेश करते हुए उसने कहा, मेरे दोस्त वॉटसन, तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई और मुझे यकीन है कि हमारे पिछले केस साइन ऑफ फोर से जो परेशानियां पैदा हुई थीं, मिसेस वॉटसन भी अब तक उनसे उबर चुकी होंगी। होम्स से गर्मजोशी से हाथ मिलाते हुए मैंने कहा, धन्यवाद मित्र, हम दोनों बिल्कुल ठीक हैं। होम्स ने घूमने वाली कुर्सी पर बैठते हुए कहा, और मुझे भी इस बात की पूरी आशा है कि तुम्हारी मेडिकल प्रैक्टिस के कारण मेरे केसों के प्रति तुम्हारी रुचि पूरी तरह खत्म नहीं हुई होगी। कैसी बात कर रहे हो मित्र, मेरे लिए इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है कि मुझे और अधिक अनुभव प्राप्त हो। तो आज ही ये अनुभव प्राप्त करने के बारे में क्या विचार है? हाँ जरूर मेरे दोस्त। और अगर मैं कहूं कि हमें बर्मिंघम जाना है तो? हाँ बिल्कुल, मैं चलने के लिए तैयार हूं। और तुम्हारी प्रैक्टिस? जब मेरा पड़ोसी कहीं जाता है तो उसके मरीजों को मैं देखता हूं। इसी तरह मेरे जाने पर मेरे मरीजों को वो देख लेता है। बढ़िया, तो क्या तुम मेरे साथ बर्मिंघम चलने के लिए तैयार हो? हाँ जरूर, लेकिन मामला क्या है? वो सब मैं तुम्हें ट्रेन में बताऊंगा। मेरा क्लाइंट बाहर गाड़ी में बैठा है, तुम तुरंत तैयार होकर आ जाओ। मैंने अपने पड़ोसी के नाम एक पर्ची लिखी, ऊपरी मंजिल पर जाकर अपनी पत्नी को सूचना दी और वापस होम्स के साथ आ खड़ा हुआ। जब हम बाहर खड़ी गाड़ी में जाकर बैठ गए तो होम्स ने मेरा परिचय उसमें पहले से ही बैठे एक व्यक्ति से करवाया। इनसे मिलो वॉटसन, ये मेरे क्लाइंट मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट हैं। आओ मैं उनसे तुम्हारा परिचय करवाता हूँ। और गाड़ीवान महोदय, आप जरा गाड़ी थोड़ा तेज चलाइए क्योंकि हमारी गाड़ी छूटने में बस थोड़ा ही समय बाकी है।
गाड़ी में बैठा व्यक्ति स्वस्थ, सुडौल कद काठी वाला एक नौजवान था। उसकी मूछें छोटी और थोड़ी पीली थीं। उसने हल्के काले रंग का सूट और चमकीला हैट पहना हुआ था। वेशभूषा से वो पूरी तरह लंदन का रहने वाला लग रहा था। उसके चेहरे पर तनाव की एक गहरी छाया थी। लेकिन जब हम बर्मिंघम जाने के लिए रेलगाड़ी के प्रथम श्रेणी कंपार्टमेंट में बैठे तो उसकी उदासी दूर हो गई। होम्स ने कहा, यहाँ से हमारी यात्रा पूरे सत्तर मिनट की है। मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट, मैं चाहता हूँ कि आपने अपने अनुभव के बारे में जो कुछ मुझे बताया है, वो अधिक विवरण के साथ मेरे मित्र को भी बताएँ। मेरे लिए इसे दोबारा सुनना काफ़ी उपयोगी होगा। मेरे दोस्त वॉटसन, ये ऐसा केस है जिसे सुनकर आपको लगेगा कि इसमें कुछ न कुछ तो ज़रूर है, या ये भी लग सकता है कि इसमें कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी ये तो साबित होता ही है कि कहीं कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। हाँ तो मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट, आप अपनी बात शुरू कीजिए। अब मैं आपको बीच में नहीं टोकूँगा। हमारे नए साथी ने अपनी बात कहनी शुरू की। इस कहानी का सबसे दयनीय पहलू ये है कि मैं खुद को एक बेवकूफ़ के रूप में देखता हूँ। शुरू में मुझे लगा कि शायद सब कुछ ठीक रहेगा, क्योंकि उस समय उसके अलावा मैं कुछ कर भी नहीं सकता था। लेकिन अब जब मेरी नौकरी मुझसे छिन गई है और उसके बदले मुझे कुछ भी हासिल भी नहीं हुआ, तब तो मैं यही सोचूँगा ना कि कितनी आसानी से मुझे बेवकूफ़ बना दिया गया। जो कुछ मेरे साथ हुआ वो इस प्रकार है। मैं ड्रेपर गार्डन स्थित कॉक्सन एंड वुडहाउस में काम करता था, लेकिन वसंत ऋतु के शुरुआती दिनों में बहुत अधिक कर्जा चढ़ जाने के कारण हमारी संस्था दूसरी कंपनी के कब्जे में चली गई और उनका गंदा खेल शुरू हो गया। मैं पाँच साल तक पुराने कॉक्सन के साथ रहा। अपनी बर्बादी से पहले उन्होंने हमें प्रशंसा पत्र भी दिया था, लेकिन इसके बावजूद हम सत्ताईस क्लर्कों को एक ही झटके में निकाल बाहर किया गया। मैंने कभी यहाँ तो कभी वहाँ बहुत भाग दौड़ की, लेकिन मुझे कहीं नौकरी नहीं मिली। नौकरी की तलाश में भटकने वाले मेरे जैसे और भी बहुत सारे लोग थे और लंबे समय तक बाजार में मंदी बनी रहने के कारण हमें किसी को भी नौकरी नहीं मिली। कॉक्सन में मुझे तीन पाउंड प्रति सप्ताह मिलते थे। उसमें से अपना खर्च निकालकर मैंने करीब सत्तर पाउंड बचा भी रखे थे। कुछ समय तक मैं उसी बचत से काम चलाता रहा, लेकिन अंत में वो भी समाप्त हो गए। अब मेरे पास बस दस पाउंड का एक नोट ही बचा था और नौकरियों के लिए भेजे जाने वाले लिफाफों पर लगाने के लिए टिकट खरीदना भी मेरे लिए मुश्किल हो गया। पैदल चलकर ऑफिसों की सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते मेरे जूते टूट गए थे, लेकिन नौकरी मिलने के कोई आसार मुझे नजर नहीं आ रहे थे।
ऐसे में एक दिन मैंने लैम्बार्ड स्ट्रीट में स्थित एक बड़ी share company Mawson and Williams में एक खाली स्थान का विज्ञापन देखा। ये लंदन के अमीर शेयर घरानों में सबसे बड़ा था। विज्ञापन का उत्तर सिर्फ़ एक पत्र द्वारा दिया जाना था। मैंने बिना नौकरी मिलने की उम्मीद के अपनी एप्लीकेशन और अपना सर्टिफिकेट वहाँ भेज दिया। मेरी आशा के विपरीत अगले ही दिन मुझे उनकी ओर से एक पत्र मिला, जिसमें लिखा था कि यदि मैं अगले सोमवार को उनके ऑफ़िस में आ सकूँ तो मुझे मेरी नई नौकरी तुरंत मिल सकती है, बशर्ते मेरा प्रदर्शन संतोषजनक हो। उनकी कार्यप्रणाली के बारे में किसी को कुछ नहीं पता। कुछ लोग कहते हैं कि मैनेजर आई हुई सारी एप्लीकेशंस के ढेर में हाथ डालता है और जो उसके हाथ में आती है उसे वे लोग नौकरी दे देते हैं। जो भी हो, उनके यहाँ ये मेरी पहली पारी थी और मैं अधिक प्रसन्न नहीं होना चाहता था। सबसे बड़ी बात ये थी कि मुझे उनके यहाँ हर हफ़्ते एक पाउंड बढ़ाकर तनख्वाह मिलने वाली थी। काम करने के घंटे कॉक्सन जितने ही थे। अब मैं कारोबार के संदिग्ध पहलू पर आता हूँ। मैं हेम्पस्टेड मार्ग सत्रह पॉटर्स टेरेस के बारे में खोजबीन कर रहा था। जिस दिन उन्होंने मुझे नौकरी देने का वादा किया था, उसी शाम मैं अपने घर पर बैठा सिगरेट पी रहा था। तभी मेरी मकान मालकिन एक कार्ड लेकर ऊपर आई। कार्ड पर छपा हुआ था, आर्थर पिनर, वित्तीय अभिकर्ता। ये नाम मैंने पहले कभी नहीं सुना था और मैं समझ नहीं पाया कि ये व्यक्ति कौन है और मुझसे क्या चाहता है। लेकिन फिर भी मैंने मकान मालकिन को उसे ऊपर बुलाने के लिए कहा। वो आदमी मझोले कद का, काले बालों, काली आँखों, काली दाढ़ी और यहूदी जैसी गुलाबी नाक वाला था। उसके बात करने का तरीका बहुत फुर्तीला और तीखा था। उसकी बातों से ऐसा लगता था जैसे वो समय की कीमत बहुत अच्छी तरह समझता हो। उसने आते ही कहा, क्या आप ही मिस्टर हॉल पॉयक्रॉफ्ट हैं? जी हाँ, मैंने कहा। पहले आप कॉक्सन एंड वुडहाउस में काम करते थे? जी हाँ। और अब आप मॉवसन के स्टाफ में हैं? जी बिल्कुल ठीक। बढ़िया। सच्चाई ये है कि मैंने आपकी वित्तीय योग्यताओं के बारे में कुछ बड़ी ही असाधारण बातें सुनी हैं। आपको कॉक्सन का मैनेजर पार्कर याद है? उसी से मुझे आपके बारे में पता चला। जी, ये सुनकर मुझे बड़ी खुशी हुई, मैंने कहा। ये सच है कि अपने काम में मैं काफ़ी अच्छा था, लेकिन मेरा मैनेजर मेरे बारे में ऐसी बातें करेगा, ये मैंने सपने में भी नहीं सोचा था। तुम्हारी याददाश्त अच्छी है? उसने पूछा। जी हाँ, और लोगों के मुकाबले काफ़ी बेहतर है। जिस दौरान तुम खाली थे, क्या तुम तब भी बाज़ार के संपर्क में थे? उसने पूछा। जी हाँ, मैं रोज सुबह अखबार में शेयर बाज़ार की ताज़ा खबरें पढ़ता हूँ। बहुत बढ़िया, वो खुशी से चिल्लाया। अमीर बनने का यही तरीका है। यदि बुरा ना मानो तो क्या मैं तुमसे कुछ सवाल पूछ सकता हूँ? अच्छा ये बताओ, आयरशर का क्या भाव है? जी, एक सौ छह है।
और न्यूजीलैंड कंसोलिडेटेड? 104। और ब्रिटिश ब्रोकन हिल्स? जी 707। बढ़िया! हाथ ऊपर उठाकर वो चिल्लाया। जो मैंने तुम्हारे बारे में सुना था वो सब ठीक है। तुम मॉवसन में क्लर्क बनने के लिए पूरी तरह से उपयुक्त हो। मैंने थोड़े दबे स्वर में कहा, दूसरे लोग मेरे बारे में आपकी तरह नहीं सोचते मिस्टर पिनर। ये नौकरी पाने के लिए मैंने बहुत कठिन संघर्ष किया है और इसके मिलने से मैं बहुत खुश भी हूँ। उसने मुंह बिचकाते हुए कहा, तुम्हें इससे भी आगे जाना चाहिए। ये तुम्हारी असली जगह नहीं है। मैं तुम्हें बताता हूं कि कैसे। मेरे पास तुम्हारे लिए जो प्रस्ताव है वो तुम्हारी योग्यता से थोड़ा अधिक है, लेकिन मॉवसन से तुलना करें तो ये उससे कई गुना बेहतर है। कब जाना है तुम्हें मॉवसन के ऑफिस में? जी, सोमवार को। आहा! मेरा प्रस्ताव सुनकर तुम इतने बेचैन हो जाओगे कि किसी हाल में वहां नहीं जाओगे। मैं मॉवसन नहीं जाऊंगा? लेकिन क्यों? मैंने हैरानी से पूछा। वो इसलिए श्रीमान, क्योंकि सोमवार तक तो आप Franco Midland hardware company limited में बिजनेस मैनेजर बन चुके होंगे। इस कंपनी की फ्रांस के शहरों और गांवों में कुल मिलाकर 134 ब्रांचेज हैं और एक एक ब्रांच ब्रसेल्स और सैन रीमो में भी है। उसकी बातें सुनकर मेरी सांस थमने लगी। मैंने कहा, लेकिन मैंने इस कंपनी के बारे में कभी सुना नहीं है। मुमकिन है कि ना सुना हो, क्योंकि इस कंपनी का सारा धन निजी तौर पर हासिल किया जाता है और ये जनता को भागीदार बनाने वाला अच्छा काम है, इसलिए हम इसका अधिक प्रचार नहीं करते। मेरा भाई हैरी पिनर इस कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर बनकर जाने वाला है। वो जानता है कि यहाँ मेरी अच्छी जान पहचान है, इसीलिए उसने मुझे किसी अच्छे और सस्ते आदमी को रखने के लिए कहा है। पार्कर ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था और इसीलिए मैं आज तुम्हारे पास आया हूँ। शुरुआत में हम तुम्हें हर साल 500 पाउंड दे सकते हैं। 500 पाउंड हर साल? उसका प्रस्ताव सुनकर मैं उत्साह से करीब करीब चिल्ला ही पड़ा। ये तो केवल शुरुआत है। तुम्हारे सारे एजेंटों के द्वारा लाए गए कारोबार पर एक प्रतिशत कमीशन तुम्हें अलग से मिलेगा और मेरा यकीन करो, तुम्हारा कमीशन एक दिन तुम्हारे वेतन से भी ज्यादा हो जाएगा। लेकिन हार्डवेयर के बारे में मैं तो कुछ नहीं जानता, मैंने कुछ दुविधा से कहा। उससे कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चे, तुम्हें नंबरों के बारे में तो पता है ना। उसकी बातें सुनकर मेरा सिर चकरा गया। मेरे लिए कुर्सी पर बैठा रह पाना भी मुश्किल हो रहा था। लेकिन तभी अचानक मेरे मन में एक संदेह का कीड़ा कुलबुलाया। मैंने उससे कहा, देखिए, मैं आपको ये बात बिल्कुल साफ साफ बता देना चाहता हूं कि मॉवसन से मुझे सिर्फ 200 पाउंड मिलेंगे, लेकिन वो सेफ है। हकीकत ये है कि आप जिस कंपनी का प्रस्ताव मुझे दे रहे हैं उसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता। मेरी बात सुनकर वो और भी ज्यादा खुशी से उछल पड़ा।
बहुत ही चतुर हैं आप, वाकई हमारे काम के लिए आप ही सबसे योग्य आदमी हैं। अब आपसे और अधिक बात करना मुझे ठीक नहीं लग रहा। ये रहा 100 पाउंड का नोट, और अगर तुम्हें लगता है कि हम एक साथ काम कर सकते हैं तो इसे अपने वेतन का एडवांस समझकर अपनी जेब में डालो। अब मेरे पास कहने सुनने के लिए कुछ नहीं था। मैंने कहा, ये तो अच्छी खासी रकम है, मैं अपनी ड्यूटी पर कब से आऊं? उसने कहा, यहीं बर्मिंघम में कल दोपहर एक बजे। मेरी जेब में एक पर्ची है जिसे कल तुम मेरे भाई के पास ले जाना। वो तुम्हें कंपनी के अस्थायी ऑफिस 126 बी कॉरपोरेशन स्ट्रीट में मिलेंगे। वही आपकी नौकरी की पुष्टि करेंगे। मिस्टर पिनर, मैं आपका आभार किन शब्दों में व्यक्त करूं, मुझे सचमुच समझ नहीं आ रहा। मैंने विनम्रता से कहा, इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम बस अपनी नई नौकरी को एंजॉय करो। कुछ फॉर्मेलिटीज हैं जो मैं तुम्हारे साथ पूरी करना चाहता हूं। तुम्हारे पास मेज पर ये एक कागज पड़ा है, उस पर तुम मुझे ये लिख कर दे दो कि तुम 500 पाउंड के न्यूनतम वेतन पर Franco Midland hardware company limited में बिजनेस मैनेजर के पद पर काम करने के इच्छुक हो। मैंने उसके निर्देश का पालन किया और उसने मेरा वो संक्षिप्त सहमति पत्र अपनी जेब में रख लिया। फिर उसने कहा, हाँ, मुझे एक और जानकारी भी चाहिए। अब मॉवसन के बारे में तुम क्या करना चाहते हो? अपनी खुशी के चक्कर में मैं मॉवसन के विषय में तो सब कुछ भूल ही चुका था। मैंने कहा, मैं उन्हें लिखकर त्यागपत्र दे दूंगा। यही तो मैं नहीं चाहता, उसने कहा। तुम्हें लेकर मॉवसन के मैनेजर से मेरी कुछ बहस हो गई थी। दरअसल मैं उनके पास तुम्हारे बारे में कुछ पूछने के लिए गया था। इतनी सी बात पर वो मेरे ऊपर भड़क गया और आरोप लगाते हुए बोला कि मैं तुम्हें बहला फुसलाकर संस्था की सेवा से दूर करना चाहता हूं। उसकी बातें सुनकर मुझे भी गुस्सा आ गया और मैंने उससे कहा कि अगर तुम्हें अच्छे आदमी चाहिए तो तुम्हें उसी के मुताबिक उन्हें वेतन भी अच्छा देना चाहिए। मेरी बात सुनकर वो बोला, तुम मेरे अधिक वेतन की अपेक्षा उसके यहाँ कम वेतन पर काम कर लोगे। तब मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हारे साथ शर्त लगा सकता हूं कि जब तुम मेरा प्रस्ताव सुनोगे तो मॉवसन की नौकरी को भूल जाओगे। उसने मेरी शर्त मंजूर कर ली और बड़े ही घमंड के साथ बोला कि वो तुम्हें गटर से उठाकर लाया था और तुम मॉवसन की नौकरी आसानी से नहीं छोड़ोगे। कितना नीच और बदमाश है वो आदमी। मैं गुस्से से चिल्लाया। उसके जैसा आदमी मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। मैं उसके बारे में क्यों सोचूं? अब तो अगर आप कहेंगे भी तो भी मैं उसे इस्तीफा नहीं लिखूंगा। ठीक है, तो फिर वादा रहा, कुर्सी से उठते हुए उसने कहा। मुझे इस बात की खुशी है कि मुझे अपने भाई के लिए इतना अच्छा आदमी मिल गया। ये रहा तुम्हारा 100 पाउंड का एडवांस और ये रहा पत्र। इस पर लिखा पता नोट कर लो, 126 बी कॉरपोरेशन स्ट्रीट। और ये भी याद रखना कि कल एक बजे तुम्हारी नियुक्ति है। अब मैं चलता हूं, गुड नाइट।
यही वो सारी बातें थीं जो हमारे बीच हुईं। डॉक्टर वॉटसन, आप कल्पना कर सकते हैं कि अपनी इस असाधारण उपलब्धि पर मैं कितना खुश था। आधी रात तक बैठा मैं अपनी किस्मत पर नाज करता रहा और अगले दिन गाड़ी में बैठकर मैं बर्मिंघम के लिए चल पड़ा। अपना सामान न्यू स्ट्रीट के एक होटल में रखकर मैं समय से थोड़ा पहले ही दिए गए पते पर पहुँच गया। एक बजने में अभी पंद्रह मिनट बाकी थे, लेकिन मैंने सोचा कि पहले पहुँचने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 126 बी दो बड़ी दुकानों के बीच से होकर जाने वाला एक गलियारा था, जो पत्थर की घुमावदार सीढ़ियों तक जाता था। उससे ऊपर जाने पर मुझे वहाँ कई फ्लैट दिखाई दिए, जो कंपनियों के दफ्तरों जैसे लग रहे थे। उनमें रहने वालों के नाम दीवार पर एक जगह नीचे की ओर लिखे हुए थे, लेकिन उन नामों में Franco Midland hardware company limited का नाम कहीं नहीं था। कुछ देर तक अपने जूतों पर निगाह डाले मैं सोचता रहा कि ये सब मेरे साथ चतुराई से किया गया कोई बड़ा फरेब तो नहीं था। तभी एक आदमी ने ऊपर आकर मुझे आवाज़ दी। ये लगभग वही आदमी लग रहा था जिसे मैं पिछली रात मिला था। उसकी कदकाठी और आवाज़ तो उसी के जैसी थी, लेकिन इसके दाढ़ी मूंछ नहीं थी और इसके बाल भी हल्के थे। उसने मुझसे पूछा, क्या आप मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट हैं? जी हाँ, मैंने कहा। आइए आइए, मैं आपकी ही प्रतीक्षा कर रहा था, किंतु आप समय से थोड़ा पहले ही आ गए। मेरे भाई ने आज सुबह मुझे एक पत्र दिया है जिसमें उसने आपकी बड़ी जमकर तारीफ की है। मैंने उस पर गहरी निगाह डालते हुए कहा, जिस समय आपने मुझे आवाज लगाई, मैं आपके ऑफिस का नाम ढूंढ रहा था। दरअसल हमने अभी यहाँ अपना नाम लिखवाया नहीं है, क्योंकि हमने ये जगह अस्थायी तौर पर पिछले हफ्ते ही ली है। आप मेरे साथ ऊपर आइए, वहीं बैठकर बातें करेंगे, उसने सामान्य स्वर में कहा। उसके पीछे सीढ़ियां चढ़ते हुए मैं सबसे ऊपरी मंजिल पर पहुंचा, जहां दाहिनी ओर बरसाती के नीचे कुछ खाली धूल भरे छोटे छोटे कमरे बने थे। उनमें ना तो कोई कालीन लगा था, ना ही पर्दे लगे थे। उन्हीं कमरों में से एक में वो मुझे ले गया। मैंने वहां एक बड़े विशाल कार्यालय की कल्पना की थी, जिसमें चमचमाती मेजें और उनके दोनों तरफ क्लर्कों के बैठने की कतारें बनी हों। मुझे ऐसे ही ऑफिस में काम करने का अनुभव था। जिस कमरे में मुझे ले जाया गया, उसमें सिर्फ दो कुर्सियां और उनके बीच में एक छोटी सी मेज रखी हुई थी, जिसके ऊपर एक रजिस्टर और नीचे बाईं ओर रद्दी कागज की टोकरी रखी थी। मेरे चेहरे की ओर देखते हुए मेरे नए साथी ने कहा, दिल छोटा मत कीजिए मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट, आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी कि हथेली पर सरसों नहीं जमती। हमारे पास बहुत पैसा है, लेकिन हम उसे ऑफिस की सजावट पर बर्बाद नहीं करते। आप आराम से बैठिए और अपना पत्र मुझे दीजिए।
मैंने जेब से निकालकर पत्र उसे थमा दिया और उसने उसे बड़े ध्यान से पढ़ा। फिर उसने कहा, लगता है आपने मेरे भाई आर्थर के मन पर बड़ी गहरी छाप छोड़ी है और मैं ये भी जानता हूँ कि वो किसी को परखने में थोड़ा कंजूस है। वो अपना काम लंदन से करता है और मैं यहाँ बर्मिंघम में, और मुझे उसकी सलाह पर पूरा भरोसा है। आप ये समझ लीजिए कि आपको ये नौकरी मिल गई है। जी, मुझे करना क्या होगा? मैंने पूछा। आपको फ्रांस के एक बड़े डिपो का प्रबंधन करना होगा, जहाँ क्रॉकरी भरी हुई है। आपको फ्रांस के 134 एजेंटों के ज़रिए उन्हें दुकानों तक पहुंचाना होगा। ये सारी खरीदारी एक हफ़्ते में पूरी हो जाएगी और इस बीच आप यहाँ बर्मिंघम में ही रहकर अपना काम देखेंगे। कैसे? मैंने पूछा। जवाब में उसने दराज से एक बड़ी सी लाल किताब निकाली और कहा यह पेरिस की डायरेक्टरी है। इसमें लोगों के नाम के आगे उनके व्यवसाय लिखे हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम इसे अपने साथ अपने घर ले जाओ और इसमें हार्डवेयर विक्रेताओं के पते के साथ उनके नाम एक कॉपी में उतार कर लाओ। इससे मेरा बहुत बड़ा काम हो जाएगा। मैंने सुझाव दिया, जी ज़रूर, लेकिन इसमें तो वर्गीकृत सूचियाँ बनी हुई हैं। हाँ बनी हैं, लेकिन वो विश्वसनीय नहीं है, उसने कहा। उनके काम करने का तरीका हमारे काम करने के तरीके से अलग है। इसलिए इस पर अमल करो और सोमवार को 12 बजे तक सारी सूचियाँ बना लाओ। अगर तुम रुचि और बुद्धि का प्रदर्शन करोगे तो कंपनी तुम्हें पुरस्कृत भी करेगी। मुझे ये सब कुछ अजीब लग रहा था, लेकिन फिर भी उस बड़ी सी किताब को बगल में दबाए मैं अपने होटल गया। एक और मेरे हाथ में सौ पाउंड का नोट था और साथ ही हाड़ तोड़ मेहनत वाला ये काम था। दूसरी तरफ़ ऑफ़िस की हालत, दीवार पर कंपनी के नाम का न होना, ये सब कुछ ऐसे बिंदु थे जो मेरे नियोक्ता के प्रति मेरे मन पर बुरा प्रभाव डाल रहे थे। बहरहाल, देखता हूँ क्या होता है। आखिरकार वेतन का पैसा तो मेरे हाथ में पहले ही आ चुका था, इसलिए मैं अपने काम पर लग गया। रविवार और सोमवार दोनों दिन मैंने जी तोड़ काम किया, लेकिन फिर भी मैं सिर्फ़ एच अक्षर तक ही पहुँच पाया। मैं अपने नियोक्ता के पास गया और उसे उसी टूटे फूटे कमरे में बैठा पाया। उसने मुझसे कहा कि काम जारी रखो और बुधवार को फिर आओ। बुधवार तक भी मेरा काम पूरा नहीं हुआ, इसलिए मैं शुक्रवार यानी कल तक उसे पूरा करने में व्यस्त रहा। उसके बाद उसे तैयार करके मैंने मिस्टर हैरी पिनर को सौंप दिया। उसने कहा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शायद मैंने काम की कठिनाई को कम करके आंका था। ये मेरे बड़े काम आएगी और बड़ी ही सहायक सिद्ध होगी। मैंने उससे कहा, इसमें कुछ ज़्यादा ही समय लग गया। कोई बात नहीं, उसने मुलायम स्वर में कहा। अब इसके बाद तुम फर्नीचर विक्रेताओं की सूची तैयार करो, क्योंकि वे सभी क्रॉकरी बेचते हैं। जी, बहुत अच्छा। अब तुम कल शाम को सात बजे आना और मुझे बताना कि काम कैसा चल रहा है। और हाँ, अपने ऊपर काम का ज़्यादा भार डालने की ज़रूरत नहीं है। रोज शाम को एक दो घंटे तुम संगीत का आनंद भी ले सकते हो, इससे कोई नुकसान नहीं होगा।
इतना कहकर वो अचानक हंस पड़ा और मैं ये देखकर हैरान रह गया कि उसके बाईं ओर के दूसरे दांत में सोने की एक मोटी परत चढ़ी हुई थी। sherlock holmes खुशी से अपने हाथ रगड़ने लगा और मैं हैरान होकर क्लाइंट की तरफ़ देखने लगा। आपका चकित होना उचित है, डॉक्टर वॉटसन, लेकिन मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ था। जब मैं उसके दूसरे भाई से लंदन में बात कर रहा था तो वो मेरे मॉवसन में न जाने की बात सुनकर हंसा था। उस समय मैंने देखा था कि उसका दांत भी काफ़ी कुछ उसी तरह बना हुआ था। उस समय भी उस सोने की चमक ने मेरा ध्यान खींचा था। मेरी बात समझ रहे हैं आप? मैंने देखा कि दोनों की कद काठी और आवाज़ एक जैसी है, सिर्फ़ दाढ़ी और बालों का फ़र्क है, लेकिन वो तो रेजर और विग से बदले भी जा सकते हैं। मुझे इस बात में कोई संदेह नहीं कि वे दोनों आदमी एक ही हैं। ये तो हो सकता है कि दो भाई शक्ल सूरत में एक जैसे दिखाई दें, लेकिन ये कभी नहीं हो सकता कि दोनों के दांत भी एक ही तरह से सोने में मढ़े हों। उसने मुझे सिर झुकाकर वहाँ से विदा किया और मैं गली में चल पड़ा। मेरे मन में ये दुविधा हो रही थी कि कहीं मैं किसी बड़ी मुसीबत में तो नहीं फंस गया हूँ। होटल जाकर मैंने अपने सिर को ठंडे पानी से अच्छी तरह धोया और इस बात पर सोचने लगा, उसने मुझे लंदन से बर्मिंघम क्यों भेजा? मेरे पहुँचने से पहले वो यहाँ क्यों पहुँच गया? ये सब सोच सोचकर मैं परेशान हो गया, लेकिन मेरी समझ में कुछ नहीं आया। तब मेरे दिमाग में ये विचार आया कि शायद मिस्टर sherlock holmes मेरी इस परेशानी को दूर कर सकें। रात वाली गाड़ी से शहर जाकर आज सुबह उनसे मिलने और आप दोनों को अपने साथ बर्मिंघम लेकर आने के लिए मेरे पास पर्याप्त समय था, इसलिए मैंने वैसा ही किया। इतना कहकर उसने अपनी बात समाप्त कर दी। कुछ पल के लिए केबिन में खामोशी छा गई। फिर होम्स ने मेरी तरफ़ देखते हुए पूछा, कहानी अच्छी है वॉटसन, क्यों? इसमें कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनको सुनकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। मैं सोचता हूँ कि आप भी मेरी इस बात से सहमत होंगे कि Franco Midland hardware company limited के अस्थायी ऑफ़िस में मिस्टर आर्थर हैरी पिनर के साथ एक इंटरव्यू हम लोगों के लिए काफ़ी रोचक सिद्ध होगा। लेकिन हम ये करेंगे कैसे? मैंने पूछा। ये तो बड़ी आसानी से हो सकता है, पॉयक्रॉफ्ट ने खुशी से कहा। आप दोनों मेरे मित्र हैं जो किसी ठिकाने की तलाश में हैं, और इससे बेहतर और स्वाभाविक और क्या हो सकता है कि मैं आप दोनों को अपने मैनेजिंग डायरेक्टर के पास ले जाऊँ। हाँ बिल्कुल, होम्स ने कहा। मैं उन सज्जन से ज़रूर मिलना चाहूँगा और देखूँगा कि उनके इस खेल को समझकर शायद मैं किसी निष्कर्ष पर पहुँच सकूँ। तुम्हारे अंदर ऐसी कौन सी खूबी है मेरे दोस्त जो तुम्हारी सेवाओं को इतना मूल्यवान बनाती है? या या कि कहीं ऐसा तो नहीं? इतना कहकर उसने अपना नाखून चबाना शुरू कर दिया और खिड़की पर खड़े होकर शून्य में तब तक देखता रहा जब तक हम न्यू स्ट्रीट में नहीं निकल आए। उस शाम को सात बजे हम तीनों कंपनी के ऑफ़िस कॉरपोरेशन स्ट्रीट जाने के लिए निकल पड़े। हमारे क्लाइंट ने कहा, निर्धारित समय से पहले वहाँ पहुँचने से कोई फ़ायदा नहीं। वो वहाँ सिर्फ़ मुझसे मिलने के लिए ही आता है, क्योंकि उसके आने से पहले वो जगह पूरी तरह वीरान रहती है। ये तो सोचने वाली बात है, होम्स ने टिप्पणी की। तभी अचानक पॉयक्रॉफ्ट चिल्लाया, अरे देखिए, वो आ गया, वो हम तीनों के आगे आगे जा रहा है। उसने सड़क की दूसरी ओर थोड़ी हड़बड़ी में जा रहे एक नाटे कद के काले सूट बूट वाले आदमी की ओर इशारा किया। हमने देखा कि वो पटरी पर शाम का अखबार बेचने वाले एक लड़के के पास से होकर गुजरा। उसने लड़के से एक अखबार खरीदा और एक दरवाजे के अंदर जाकर गुम हो गया। वो जा रहा है, पॉयक्रॉफ्ट चिल्लाया। वो कंपनी के ऑफ़िस हैं और उन्हीं के अंदर वो गया है। आइए मेरे साथ। उसके पीछे पीछे चलते हुए हम पाँच मंजिल चढ़कर उस अधखुले कमरे में दाखिल हो गए जिसमें हमारा शिकार बैठा हुआ था। उसने हमें अंदर आने का निमंत्रण दिया। जब हम उस कमरे में दाखिल हुए तो उसका हुलिया हमें ठीक वैसा ही नज़र आया जैसा पॉयक्रॉफ्ट ने हमें बताया था। जिस आदमी को हमने सड़क पर देखा था, वो मेज पर अखबार फैलाए उसे पढ़ रहा था। जब उसने हमारी ओर देखा तो मुझे लगा कि मैंने अपने जीवन में उतना दुखी और उदास चेहरा पहले कभी नहीं देखा था। उसके चेहरे पर कुंठा, भय और निराशा के भाव साफ़ साफ़ नज़र आ रहे थे। पॉयक्रॉफ्ट उसकी ऐसी शक्ल देखकर बोला, क्या आपकी तबीयत ठीक नहीं है, मिस्टर पिनर? उस व्यक्ति ने अपने आप को संभालते और होठों पर जीभ फिराते हुए कहा, हाँ, मैं, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। ये दोनों लोग कौन हैं जिन्हें तुम अपने साथ लेकर आए हो? जी, ये एक बरमोंडसे के मिस्टर हैरिस हैं और दूसरे सज्जन इसी शहर के मिस्टर प्राइस हैं। ये दोनों मेरे मित्र हैं, लेकिन कुछ दिनों से खाली हैं। इन्हें उम्मीद है कि शायद आप अपनी कंपनी में इन्हें भी नौकरी दे सकते हैं। हाँ, हो सकता है, हो सकता है, मिस्टर पिनर अजीब से स्वर में बोले। मैं निस्संदेह आपके लिए कुछ कर सकता हूँ। आप किस क्षेत्र में काम करते हैं, मिस्टर हैरिस? जी, मैं अकाउंटेंट हूँ, होम्स ने कहा। हाँ हाँ, हमें आप जैसे आदमी की ज़रूरत होगी। और आप, मिस्टर प्राइस? जी, मैं क्लर्क हूँ, मैंने कहा। मुझे पूरी उम्मीद है कि कंपनी आपको नौकरी ज़रूर देगी। मैं जल्दी ही आपको इस बारे में सूचित करूँगा। अब आप लोग जाइए, भगवान के लिए मुझे अकेला छोड़ दीजिए। ये अंतिम शब्द उसके मुँह से बड़े ही अजीब स्वर में निकले, लेकिन अपनी जिस घबराहट को वो छिपाने की कोशिश कर रहा था, वो हमसे छिपी न रह सकी। होम्स और मैंने एक दूसरे की ओर देखा, लेकिन पॉयक्रॉफ्ट मेज की ओर एक कदम आगे बढ़ गया। फिर उसने कहा, मिस्टर पिनर, आप भूल गए कि मैं यहाँ नौकरी पर हूँ और आपसे आगे के काम के बारे में निर्देश लेने आया हूँ। वो बड़े ही धीमे स्वर में बोला, हाँ हाँ मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट, हाँ, आप यहाँ कुछ पल रुकिए और आपके मित्र भी प्रतीक्षा कर सकते हैं। तीन मिनट के अंदर मैं वापस आकर आपसे बात करता हूँ। इतना कहकर वो उठा और कमरे के आखिरी कोने में बने एक दूसरे कमरे में दाखिल होकर उसने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। होम्स बुदबुदाया, अब क्या करें? क्या वो हमें गच्चा देकर भाग तो नहीं जाएगा? असंभव, पॉयक्रॉफ्ट ने उत्तर दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि वो कमरा एक दूसरे कमरे में खुलता है और वहां बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। उस कमरे में क्या सामान है? होम्स ने पूछा। जी, कल तो वो खाली था। तो फिर वो जमीन पर वहां क्या कर रहा होगा? इस मामले में वहां कुछ तो जरूर है जिसे मैं समझ नहीं पा रहा हूं। अगर मैंने ठीक समझा है तो वो आदमी बहुत ही ज्यादा डरा हुआ है। आखिर किस कारण से वो इतना कांप रहा होगा? मैंने कुछ सोचते हुए कहा, शायद उसे हमारे जासूस होने का संदेह हो गया हो। होम्स ने अपना सिर झटक दिया। मुझे ऐसा नहीं लगता। मेरे ख्याल से। उसकी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि कमरे के अंदर वाले दूसरे कमरे की ओर से अचानक तेज गरगराने की आवाज सुनाई दी। वो अपने ही कमरे में दस्तक देने की मूर्खता क्यों कर रहा है? पॉयक्रॉफ्ट चिल्लाया। फिर से एक ऊंची गरगराने की आवाज सुनाई पड़ी। हम लोगों ने बंद दरवाजे की ओर टकटकी लगाकर देखा। होम्स का चेहरा अचानक सख्त हो गया और वो बड़ा ही उत्तेजित होकर कमरे की ओर बढ़ा। तभी गरगराने की आवाज अचानक धीमी पड़ गई और दरवाजा खटखटाने की तेज आवाज आने लगी। होम्स ने पागलों की तरह दौड़कर दरवाजे को जोर से धक्का दिया। उसमें अंदर से कुंडी लगी थी। हम दोनों भी मिलकर पूरी ताकत से दरवाजे पर धक्के मारने लगे। कुछ धक्कों के बाद दरवाजा टूटकर फर्श पर गिर पड़ा। टूटे दरवाजे के ऊपर से दौड़ते हुए हम जब अंदर कमरे में पहुंचे तो वो खाली था। जिस दरवाजे से हम अंदर दाखिल हुए थे उसके पास ही एक दूसरा दरवाजा था जिसे हम लोगों ने अनदेखा कर दिया था। होम्स ने दौड़कर उसे एक झटके में खोल दिया। कमरे के फर्श पर एक कोट और जैकेट पड़े थे और कमरे के पीछे लगी खूंटी से फंदा लगाकर फ्रैंको मिडलैंड हार्डवेयर कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर झूल रहा था। उसके घुटने मुड़ गए थे। उसका सिर उसके शरीर के दूसरी ओर डरावने कोण में लटक गया था और दरवाजे पर उसकी एड़ियों की ठक-ठक की आवाज सुनकर ही हम उसकी ओर दौड़े थे। मैंने फौरन उसकी कमर पकड़कर उसे ऊपर की ओर उठाया और होम्स और पॉयक्रॉफ्ट ने मिलकर उसके गले में पड़ा फंदा खोल दिया। उसके बाद हमने उसे दूसरे कमरे में ले जाकर लिटा दिया। उसके होठ नीले पड़ गए थे और फड़क रहे थे, जिससे उसके जीवित होने का संकेत मिल रहा था।
जरा इसे चेक करो वॉटसन, होम्स ने मुझसे कहा। मैंने उसके पास खड़े होकर उसका परीक्षण किया। उसकी नाड़ी काफ़ी मंदी हो गई थी और रुक रुक कर चल रही थी, लेकिन उसकी साँसें तेज हो रही थी। यदि हम लोग फ़ौरन इसके पास नहीं पहुँचते तो ये चंद मिनटों का ही मेहमान था, लेकिन अब ये जी जाएगा। वो खिड़की खोलो और पानी की सुराही मुझे पकड़ाओ। पॉयक्रॉफ्ट ने पानी मुझे पकड़ा दिया। मैंने उसकी कमीज का कॉलर अंदर की ओर मोड़कर उसके चेहरे पर ठंडे पानी की धार छोड़ी और जब तक उसकी साँसें सामान्य नहीं हो गईं, उसके हाथों को बार बार ऊपर नीचे झुलाता रहा। अब ये थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, कहकर मैं अलग हट गया। इस बीच होम्स अपनी पैंट की जेब में हाथ डाले गंभीर मुद्रा में मेज के पास खड़ा रहा। फिर उसने कहा, मुझे लगता है कि अब हमें तुरंत पुलिस को बुला लेना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि जब पुलिस आए तो मैं ये पूरा केस उसे सौंप दूँ। पॉयक्रॉफ्ट ने सिर खुजलाते हुए कहा, ये रहस्य तो मेरे लिए वरदान की तरह है। मुझे यहाँ लाने के पीछे इसकी मंशा उजागर हो गई है। होम्स ने अधीर होते हुए कहा, अब सब कुछ स्पष्ट हो गया है। ये इसकी आखिरी चाल थी। जो कुछ बाकी रह गया है, क्या तुम उसे समझ सकते हो? मैंने कंधे उचका दिए। मुझे तो कुछ समझ नहीं आया मेरे दोस्त, मैंने कहा। यदि तुम घटनाओं पर सरसरी तौर पर विचार करो तो वे सिर्फ़ एक नतीजे की ओर संकेत करती हैं। सारा मामला दो बिंदुओं पर आधारित है। पहला बिंदु है, इस नकली कंपनी में नौकरी पाने के लिए पॉयक्रॉफ्ट से एक वचन पत्र लिखवाना। क्या तुम्हें नहीं लगता कि उससे कितना स्पष्ट संकेत मिलता है? नहीं मेरे दोस्त, मुझे तो कुछ समझ नहीं आया, मैंने कहा। जी हाँ, मुझे भी कुछ समझ नहीं आया। पॉयक्रॉफ्ट ने भी मेरी बात का समर्थन किया। जरा सोचो, उन्होंने तुमसे वो वचन पत्र क्यों लिया? किसी व्यावसायिक औपचारिकता के लिए नहीं, क्योंकि ऐसी चीज़ें मौखिक तौर पर तय होती हैं। दरअसल उस वचन पत्र के ज़रिए वो तुम्हारी लिखावट का नमूना लेना चाहता था और उसके पास तुमसे लिखवाने के लिए दूसरा और कोई उपाय नहीं था। लेकिन वो मेरी लिखावट का नमूना क्यों चाहता था? इस क्यों का एकमात्र कारण ये है कि कोई तुम्हारी लिखावट की नकल करना चाहता था और इसके लिए उसके पास तुम्हारी लिखावट का नमूना होना ज़रूरी था। अब यदि हम दूसरे बिंदु की ओर बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि हर बिंदु एक दूसरे पर रोशनी डाल रहा है। वो दूसरा बिंदु है पिनर का पॉयक्रॉफ्ट से त्याग पत्र न देने का अनुरोध करना, ताकि मॉवसन का मैनेजर इसी इंतज़ार में रहे कि कोई मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट सोमवार को उसके यहाँ नौकरी पर आने वाले हैं। हे भगवान, मैं कितना अंधा था, मुझे ये सब क्यों नहीं समझ आया? पॉयक्रॉफ्ट चिल्लाते हुए बोला, अब तुम लिखावट के पीछे छिपे मकसद को समझो। मान लो कि तुम्हारी जगह कोई दूसरा आदमी वहाँ नौकरी करने आ जाता और उसकी लिखावट तुम्हारी लिखावट से अलग होती तो उसका खेल तो बिगड़ ही जाता।
लेकिन अगर वो नौकरी पर जाने से पहले तुम्हारी लिखावट की नकल करना सीख लेता, तब वो सुरक्षित होता। अब दूसरी बात ये कि उसने तुम्हें यहाँ इतनी दूर क्यों भेजा? उसके पीछे ये कारण था कि वो तुम्हें लोगों के संपर्क में आने से रोकना चाहता था, क्योंकि उसे डर था कि कहीं कोई तुम्हें ये ना बता दे कि मॉफसन में तुम्हारी जगह कोई और आदमी काम कर रहा है। इसीलिए उसने तुम्हें एडवांस के तौर पर अच्छी खासी रकम दी ताकि तुम काम के बोझ से दबे रहो और लंदन जाने के बारे में सोचो भी नहीं। क्योंकि सीधी सच्ची बात यह है कि अगर तुम लंदन जाते तो उसका सारा खेल बिगड़ जाता। लेकिन इस आदमी ने अपने ही भाई के भाई होने का नाटक क्यों किया? वो भी अब कुछ कुछ स्पष्ट हो गया है। असल में ये लोग दो ही हैं। पहला वो जिससे तुम कभी मिले ही नहीं और जो मॉफसन में तुम्हारी जगह काम कर रहा है, और दूसरा ये जो पहले तुम्हारे घर आया और अब भेस बदलकर तुमसे ऑफिस में काम करवाता है। अगर ये खेल में किसी तीसरे आदमी को शामिल कर लेते जो तुम्हारे घर गया होता तो तुम्हें कभी इन पर संदेह नहीं होता। लेकिन इन्होंने शायद तीसरे आदमी को लाना सुरक्षित नहीं समझा और ये मान लिया कि उसके थोड़े से बदले हुए रूप में तुम उसे पहचान नहीं पाओगे। अगर तुम्हें थोड़ा बहुत शक होता भी तो वो पारिवारिक एकरूपता की बात कहकर तुम्हें राजी कर लेता। ये दांत में सोना लगे होने की खास निशानी अगर नहीं होती तो तुम्हें कभी उसके ऊपर संदेह नहीं हुआ होता। पॉयक्रॉफ्ट ने बंधे हुए हाथों को हवा में झटका दिया और बोला, आपकी बड़ी कृपा है। इन लोगों ने मुझे किस तरह बेवकूफ बनाया। लेकिन मुझे अभी भी ये नहीं समझ आ रहा है कि ये मेरी जगह मॉवसन में जाकर वहां क्या करना चाहते थे। अब मुझे क्या करना चाहिए मिस्टर होम्स? मुझे बताइए कि मैं क्या करूं। हमें मॉवसन वालों को इस बारे में पत्र जरूर लिखना चाहिए, लेकिन उनके यहाँ शनिवार को बारह बजे छुट्टी होती है। चिंता मत करो, वहां कोई चौकीदार या चपरासी जरूर होगा। हाँ हाँ, याद आया, पॉयक्रॉफ्ट बोला। अपनी कीमती सिक्योरिटीज की सुरक्षा के लिए वे स्थायी सुरक्षाकर्मी रखते हैं। मुझे याद है कि शहर में लोग इस बारे में बहुत बातें करते थे। बढ़िया, तो फिर हम उन्हें तार देकर पता करेंगे कि उनके यहाँ सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं। साथ ही उनसे ये भी पूछेंगे कि क्या तुम्हारे नाम वाला कोई आदमी वहां काम कर रहा है। ये बात तो अब साफ हो गई। अब हमें ये मालूम करना बाकी है कि यहाँ काम करने वाले बदमाश ने अचानक कमरे से बाहर जाकर खुद को फांसी क्यों लगा ली। अखबार के कारण। पीछे से एक रुआंसी आवाज आई। अपनी डरावनी और पीली सूरत लिए वो आदमी अब उठकर बैठ गया था। कपड़े का वो चौड़ा लाल पट्टा अभी भी उसके गले में लिपटा हुआ था। अखबार! सचमुच!
उत्तेजना के आवेश में होम्स चिल्लाया, मैं भी कितना मूर्ख हूँ। हमने अपनी यात्रा के बारे में इतना अधिक सोचा कि अखबार वाली बात हमारे दिमाग में आई ही नहीं। इसका रहस्य तो इस अखबार में ही छिपा है, ये पक्की बात है। होम्स ने अखबार को मेज पर फैलाया और उसके होठों से विजयी स्वर फूट पड़ा। ये देखो वॉटसन, ये लंदन के अखबार इवनिंग स्टैंडर्ड का ताज़ा संस्करण है। हमें जो चाहिए वो इसी में है। जरा इस सुर्खी पर नज़र डालो। शहर में अपराध, मॉवसन एंड विलियम्स में हत्या, दिन दहाड़े भीषण डकैती, अपराधी पकड़ा गया। वॉटसन, हम सब इसे सुनने के लिए उतावले हैं, इसलिए कृपया आप इसे हमारे लिए ऊँची आवाज़ में पढ़कर सुनाइए। मैंने अखबार में छपी उस खबर को पढ़ना शुरू किया। शहर में आज दोपहर डकैती की एक नाकाम कोशिश हुई, जिसकी परिणति एक आदमी की मौत के रूप में हुई और अपराधी मौके पर ही पकड़ा गया। विगत कुछ समय से मॉवसन एंड विलियम्स का मशहूर वित्तीय घराना लगभग दस लाख पाउंड की सिक्योरिटीज का संरक्षक था। जिस प्रबंधक पर सिक्योरिटीज की सुरक्षा का दायित्व था, उसने आधुनिकतम तिजोरियों और अलमारियों का निर्माण कराया था और उनकी पहरेदारी के लिए इमारत में रात दिन एक सशस्त्र सिपाही पहरा देता था। पता चला है कि संस्था ने पिछले सप्ताह हॉल पॉयक्रॉफ्ट नाम के एक नए क्लर्क की नियुक्ति की थी। ये आदमी कुख्यात ठग और सेंधमार बेडिंगटन मालूम पड़ता है, जो अभी हाल ही में अपने भाई के साथ पाँच साल कैद की सजा काटकर जेल से बाहर आया था। इसने किसी तरह जुगाड़ करके किसी अन्य व्यक्ति के नाम पर नौकरी हासिल कर ली, जिसका उपयोग इसने अनेक तालों की डाई बनाने और स्ट्रांग रूम और तिजोरियों की लोकेशन जानने के लिए किया। मॉवसन के यहाँ क्लर्कों के लिए शनिवार को दोपहर की छुट्टी करने का नियम है। सिटी पुलिस अधीक्षक दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर हाथ में जूट का थैला लिए एक व्यक्ति को सीढ़ियों से नीचे उतरते देखकर चकित हो गए। संदेह होने पर अधीक्षक ने उसका पीछा किया और एक सिपाही की सहायता से काफ़ी जद्दोजहद के बाद उसे गिरफ़्तार कर लिया गया। उसकी गिरफ्तारी के साथ ही भयानक डकैती की बात स्पष्ट हो गई। उसके थैले से अमेरिकन रेलवेज के करीब एक लाख पाउंड के मूल्य के बॉन्ड, खदानों और अन्य कंपनियों के बिल बरामद हुए। परिसर का निरीक्षण करने पर एक बड़ी तिजोरी में चौकीदार का शव मोड़कर ठूंसा हुआ मिला। यदि पुलिस अधीक्षक इतनी तुरंत कार्रवाई न करते तो उसका शव सोमवार तक वहीं पड़ा रहता। चौकीदार की खोपड़ी पर किसी नुकीले सरिये से पीछे से वार किया गया था, जिससे वो चूर चूर हो गई थी। इसमें कोई संदेह नहीं कि बेडिंगटन ने कोई चीज़ अंदर छूट जाने के बहाने अंदर प्रवेश किया होगा और चौकीदार की हत्या करने के बाद बड़ी तिजोरी से सारा माल निकालकर ले लिया होगा। उसका भाई, जो आमतौर पर उसके साथ ही रहता था, इस अपराध में कहीं दिखाई नहीं पड़ा। पुलिस उसके ठिकाने का पता लगाने के लिए सघन पूछताछ कर रही है। होम्स ने खिड़की से सटकर खड़े मरियल आदमी की ओर देखते हुए कहा, अब हम इस दिशा में पुलिस की परेशानी कुछ कम कर सकते हैं। मानव स्वभाव भी कितना जटिल है, वॉटसन। आप इसे इस बात से समझ सकते हैं कि एक दुष्ट हत्यारा भी ऐसी प्रेरणा दे सकता है कि उसका भाई पकड़े जाने के भय से उसके पीछे जान देने की कोशिश कर सकता है। बहरहाल, अब हमारे पास कार्रवाई करने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं है। डॉक्टर वॉटसन और मैं इस दुष्ट पर नज़र रखेंगे और मिस्टर पॉयक्रॉफ्ट, आप कृपया बाहर जाकर पुलिस को बुला लाइए। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। जल्द ही एक और उम्दा कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।